दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने जाना कि angular velocity क्या होती है, उसकी यूनिट और डायमेंशन क्या है। इस वीडियो में हम angular velocity निकालेंगे जो हमारी घड़ी की सुई होती है, मिनट, सेकंड और घंटे वाली। नंबर एक, हम सेकेंड वाली सुई के बारे में बात करेंगे कि इसका जो angular velocity होता है वो क्या होता है। तो देखिए, अगर इसका हमको angular velocity निकालना है तो आपको पता है कि ओमेगा इजकल टू होता है टू पाई अपान में टी। देखिए, इसको ध्यान समझिए, ये घड़ी है, जब ये सेकेंड वाली सुई पूरा एक चक्कर कंप्लीट करती है तो उसको कंप्लीट करने में लगभग 60 सेकेंड लग जाते हैं। ये सेकेंड वाली सुई है, जब ये एक चक्कर पूरा कंप्लीट करती है तो उसको लगभग 60 सेकेंड लग जाते हैं, मतलब टाइम की जगह हो गया 60 सेकेंड। तो omega equal to two pi upon में 60, ओमेगा इजकल टू हो गया दो पाई अपान में 60। तो जब इसको कैंसिल करेंगे तो ये होगा 30। तो फाइनली जो इसका angular velocity हो गया वो हो गया omega equal to pi upon में 30। तो ये हो गया सेकेंड वाली सुई का। तो ये हो गया angular velocity सेकेंड वाली सुई का, omega equal to pi upon में थर्टी। अगर हम बात करें मिनट हैंड वाली सुई की, कि मिनट वाली सुई का जो angular velocity है वो क्या होगा, तो आपको फार्मूला मालूम है, ओमेगा इजकल टू होता है टू पाई अपान में टी, ये फुल सर्कल के लिए है। देखिए, अगर हम मिनट की सुई की बात करें तो आप जब भी घड़ी में देखते हैं मिनट वाली सुई को, तो उसको एक घंटा कंप्लीट करने में सेंटर से लगभग 60 मिनट का समय लगता है। एक मिनट वाली सुई को एक घंटा कंप्लीट करने में लगभग 60 मिनट का समय लगता है। तो हो गया ओमेगा इजकल टू दो पाई अपान में साठ गुणते साठ। हमको, हम जानते हैं कि जो हमारा टाइम होता है उसका यूनिट होता है सेकेंड, इसीलिए हम इसको क्या करेंगे, इस मिनट वाले को भी सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए साठ गुणते साठ का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये जब इससे कैंसिल हो गया तो फाइनली जो हमारा फार्मूला बना नया वो हो गया पाई अपान में, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 1800। मतलब जो मिनट वाली सुई है उसका जो angular velocity का फार्मूला है वो हो गया है omega equal to pi upon में 1800। तो ये हमारा फार्मूला बन चुका है omega equal to pi upon में 1800, ये मिनट हैंड सुई के लिए है। तीसरा देखिए, अगर हम घंटे वाली सुई की बात करें कि हमारा जो घंटे वाली सुई है उसका angular velocity क्या होता है, तो जब आप देखते हैं इसे घड़ी में तो इसे पूरा एक चक्कर कंप्लीट करने में कितने नंबरों का सामना करना पड़ता है। घड़ी में आपको इस तरह नंबर दिखाई देंगे, और जब घंटे वाली सुई है वो कंप्लीट करने में एक चक्कर लगभग 12 नंबरों का सामना करता है, तो हम जानते हैं कि ओमेगा इजकल टू होता है टू पाई अपान में टी। तो इसके अंदर जब हम इसको पूरा टोटली कन्वर्ट करेंगे तो मिनट वाली सुई, सेकेंड वाली सुई और घंटे वाली सुई तीनों एक ही में आ जाएंगे। तो हो जाएगा omega is equal to two pi upon में ये पूरा चक्कर लगा रहा है बारह नंबरों का, तो बारह गुणते मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये होगा omega is equal to pi upon में इक्कीस हज़ार छः सौ रेडियन पर सेकेंड। तो ये जो कि ये हो गया घंटे वाली सुई का फार्मूला, ये हो गया आवर्स हैंड वाली सुई का angular velocity का फार्मूला। क्या हो गया, omega is equal to pi upon में इक्कीस हज़ार छः सौ रेडियन पर सेकेंड। मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई का हम रेशियो निकालेंगे इस चौथे पॉइंट में, तो आइए निकालते हैं। देखिए अगर हम बात करें रेशियो निकालने की angular velocity मिनट वाली सुई का और घंटे वाली सुई का, तो अभी हमने निकाला कि जो मिनट वाली सुई है उसका जो angular velocity का फार्मूला होता है वो होता है पाई अपान में अट्ठारह सौ, और घंटे वाली जो सुई थी उसका हमने निकाला कि उसका जो फार्मूला होता है वो होता है पाई अपान में इक्कीस हज़ार छः सौ। तो जब अगर हमको मिनट और घंटे वाली सुई का रेशियो निकालना है तो ये हो जाएगा मिनट अपान में घंटे वाली सुई, तो क्या फार्मूला है, पाई अपान में अट्ठारह सौ अपान में पाई अपान में इक्कीस हज़ार छः सौ। तो जब आप इसको टोटली सॉल्व करेंगे तो ये होगा, तो ये आएगा बारह अपान में एक, मतलब बारह रेशियो एक। तो मिनट और घंटे वाली सुई का जो रेशियो होता है, अनुपात होता है, वो होता है बारह रेशियो एक। पांचवें पॉइंट में हम angular velocity का रेशियो निकालेंगे मिनट और सेकंड वाली सुई का। देखिए पांचवें पॉइंट में हमको रेशियो निकालना है सेकंड और मिनट वाली सुई का, तो कैसे निकालेंगे। अभी आपने सेकंड वाली सुई का है जो कि फार्मूला निकाला है पाई अपान में होता है तीस, और मिनट वाली सुई का अभी हमने फार्मूला निकाला है कि होता है पाई अपान में अट्ठारह सौ। तो इन दोनों बीच के, इन दोनों सुइयों के बीच का रेशियो निकालना है हमको, तो होगा सेकंड अपान में मिनट।
तो इनकी वैल्यू इनकी जगह पर पुट कीजिए तो होगा पाई अपान में तीस और ये होगा पाई अपान में अट्ठारह सौ। तो जब आप इसको पूरी तरह सॉल्व करेंगे तो आएगा साठ रेशियो एक, मतलब कि जो angular velocity का रेशियो हो गया सेकेंड और मिनट वाली सुई के बीच का, वो हो गया साठ रेशियो एक। आई होप आपको ये पांचों पॉइंट समझ में आ चुके होंगे कि जो हमारा घड़ी की सुइयां होती हैं डिफरेंट डिफरेंट, उनका angular velocity क्या होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।